जैसे हम यहाँ पर एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो ओपन करते ही एप्लीकेशन दोस्तों इस प्रकार के डैशबोर्ड में ओपन होती है। मैक्सिमम लोन लिमिट बीस हज़ार का यहाँ पर दिखाया जा रहा है। ऊपर के स्क्रॉल करना है, लोन नाउ पर क्लिक करना है। सबसे पहले आपको ये वाली इन्फॉर्मेशन भरनी है, जिसमें full name, date of birth, gender, marital status, education और ईमेल आईडी डालनी है। और यहाँ पर आपको तीन स्टेप कंप्लीट करने हैं। उसके बाद में आपका जो बैंक बैंक का जो डिटेल वो डालना है और फिर आपको जो है लोन का यहाँ पर सबको दिखा दिया जाएगा कितना लोन मिलेगा। चलिए ये इन्फॉर्मेशन मैं भर देता हूँ, फिर आगे का प्रोसेस आपको करके दिखाता हूँ। ठीक है फ्रेंड, यहाँ पर हमने बेसिक डिटेल जो है वो डाल दी है और अब हम नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों ये एप्लीकेशन हमको हमको जो है स्क्रीन रिकॉर्डर नहीं करने दे रहा है, इसलिए हम डबल फ़ोन का यूज कर रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारा जो पहला स्टेप है कंप्लीटेड है। यहाँ पर ईमेल आईडी और डालनी है, चलिए मैं ये भी डाल देता हूँ। तो पहला स्टेप कंप्लीट करने के बाद दूसरा स्टेप जिसमें लिखा है वर्क इंफॉर्मेशन, तो यहाँ पर हम वर्क इंफॉर्मेशन डाल देते हैं। ठीक है, और मंथली सैलरी डालेंगे और यहाँ पर जो मंथली इनकम डालेंगे। ठीक है, चलिए ये भर देते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस आपको करके दिखाते हैं। ठीक है फ्रेंड, ये सब कुछ डालने के बाद तीसरा स्टेप आ गया है दोस्तों बैंक इंफॉर्मेशन का, तो हम इसको भी फिलिप कर देते हैं, फिर आगे दिखाते हैं ये कितना लोन हमको प्रोवाइड करवाता है। ओके फ्रेंड, तो जैसे ही हमने यहाँ पर बैंक इंफॉर्मेशन डाल दी है तो अब फाइनली यहाँ पर जो लोन निकल के आया है वो कुछ इस प्रकार का है, देख पा रहे होंगे आप। यहाँ पर दोस्तों आपको हम बता दें कि तीन हज़ार रुपये तक का आपको लोन मिलेगा एक सौ अस्सी दिन के लिए। ठीक है, ठीक है, और यहाँ पर हम तीन हज़ार से लगा करके बीस हज़ार रुपये तक के लिए ले सकते हैं लोन, लेकिन यहाँ पर हम छः हज़ार पे सिलेक्ट करते हैं तो छः हज़ार पे आ जाता है, दस पे करते हैं दस पे आता है, मतलब मैनुअल आप कर सकते हो। मैं यहाँ पर तीन पे सिलेक्ट करूँगा। एक सौ अस्सी दिन का मैंने tenure सेलेक्ट किया है, जिसमें टोटल repayment मुझे करना होगा उनतीस सौ छियालीस का। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब यहाँ पर आप देख लो तीन हज़ार का लोन है और यहाँ पर क्रेडिट स्कोर उनसठ बता रहा है और यहाँ पर जो है लोन tenure सौ दिन का है और यहाँ पर सिक्योरिटी डिपॉजिट लिया जा रहा है तीन सौ रुपया। ठीक है, तीन हज़ार माइनस तीन सौ सत्ताईस सौ। ठीक, और गेट मनी पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है ये इस प्रकार के डैशबोर्ड में कुछ होगा। अभी क्या है दोस्तों, ये तीन हज़ार का लोन दे रही है, उसमें से तीन सौ रुपया वो सिक्योरिटी डिपॉजिट आपको पे करने के लिए कह रही है। देखो तो भैया मैंने आज का जो वीडियो बनाया है वो है दोस्तों बूस्ट लोन के ऊपर। देखो आपको प्ले स्टोर पे बूस्ट लोन देखने को मिलेगा और आपको जो है आ, बहुत सारी वीडियो में भी बताया जाएगा कि बूस्ट लोन आपको इंस्टेंटली लोन प्रोवाइड करवाता है, लेकिन Live लोन लेकर के कोई नहीं दिखाता। मैंने आपको Live इसकी जानकारी बताई है।
बूस्ट लोन जो है वो आगे से सिक्योरिटी डिपॉजिट लेता है। इसका मतलब ये है कि बूस्ट लोन पूरी तरह से फेक एप्लीकेशन है और ये आपको लोन प्रोवाइड नहीं करवाता है। तो गाइस बूस्ट लोन से आपको बिल्कुल भी लोन नहीं लेना है। अगर आप बूस्ट लोन से लोन लोगे तो फिर आपको जो है यहाँ पर सिक्योरिटी डिपॉजिट देना होगा और उसके बाद में लोन आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। सो गाइस वीडियो में बस इतना ही रहेगा। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई भी कंफ्यूजन अगर आपके मन में है तो हमें कमेंट करके जरूर पूछें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।